स्री राम लला के प्राण पतेष्टा के अब कुछ ही पल रहे गए हैं वहीं अवधपुरिया भक्ती, संस्कृती और स्यवा के संगम में डूबी हुई है आप देख सकते हैं यहां का लटा चोक है जहां पर स्रधालू का हुजूम अभी भी उम्रा है जब कि पाबंदिया आओ हर कोई भक्ती में डूबा है कहां से आया अप लोग अयुद्या से ही है क्या कहेंगे प्रभू राम के लिए क्यों काफी दिनों बाद वो अपने धाम में विराजमान हो रहे हैं तो यह क्यों उनकी हम दर्शन करेंगे भागे नहीं बहुत बड़े सा भागी की बात है कुछ भजन सुनाईए प्रभू के लिए जो आपके अंदर उनके लिए भाव आ रहे हैं अपने राम लला खातर चुन चुन के फुलवाले आई हो अपने राम लला खातर चुन चुन के फुलवाले आई हो अपने राम लला खातर चुन चुन के फुलवाले आई हो आई हो आप लोगों ने बхगवान राम टेंट में ते तब आप लोगों ने दर्शन किये थैً अब भविधाम में जा रहे हैं तो आपको कैसा लग रहा है लग भी हमारे हेंगोली महारस्ट अवद पूरी का दर्शन देखकर आपको कैसा लगा बहुत अच्छा बहुत अच्छा हमारी स्वर्ग जैसा बाइस्टारी को न स्वरक्षरों में जोद्या लिखा जाएगा इतियास लिखा जाएगा हम लोका सनातम धर्म का कि एक राम आक्रिष्ण जैसा कोई वी सो में राजा इस वर पैदा ही नहीं हुआ कि जो कि धर्टी को भी धर्टी को भी फुटबॉल की तरह उचाने की चमता गाम में थी हमारे धर्म जैसा कोई धर्म देखकर एक भजन आप लोग और सुनाएंगे सजादो घर कोगुल सनसा मेरे प्रभु राम आये हैं मेरे प्रभु राम आये हैं मेरे प्रभु राम आये हैं लगी कुटिया भी दुल हनसी मेरे प्रभु राम आये हैं सजादो घर कोगुल सनसा मेरे प्रभु राम आये हैं जी हाँ मेरे प्रभु राम आये हैं इसी उल्लास के साथ पुरी अवद पुरी भक्ती में इस समय सराबोर है चाहे कोई भी चौराह हो या कोई भी गली हो हर जगे राम नाम का संकीरतन हो रहा है भजन हो रहा है बिरुजेलेस नर्यस सैनी के साथ संदीप पंडी न्यूजटीन अयुद्या